हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो एकेटी टॉक्सो लेट्स वेलकम आवर तुड़ेस्ट पारूल कटारिया वॉलीबॉल के लिए रहे हैं इंदुस्तान में इनको कोई वॉलीबॉल को कोई पोच्टा ही नहीं है क्योंकि हमारे यहां क्रिकेट को सब बोलते हैं कि क्रिकेट इस करनामे के हुए, नेशनल खेले हुए व्य। लस इंटरेशनल भी इंडिया को रिप्रेजन कर रखे हैं! तो आज इनी के मुह से सुनते हैं वोलीबॉल के बारे में मैम, Please welcome to the show! यहां थोड़ा से आपके वोलीबोल के जर्णी के वारे में पता ही कि इतने चोटे टाइम में तो सब कुछ बयान करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि बहुत नंबा पीरेड है और मैंने जहां से स्टार्टिंग किया था वो 2006 से किया था मैं गाउं में पलीवड़ी हूं ग अनीं कर रहे है कि क्या कर रहा था था में कुछ पता नहीं होता ह था माट सोड़े चाहिंठा है थोड़े का इनबाद सोड़ते था कि ती है कि मुझे निकी पता था मूं आखिक्स एड़ती का ट्रा cach Genau है थी कि उस टाईम पर खश pojawल्ग जही है था माट सब कही ह contexto आए तो अ पर शेनियर्स मिली उनको देखा कि वोलीवाल कभी एक करियर है उसमें प्रैक्टिस किया बहुत हार्वर्क किया तो वहीं से जर्मी स्टार्ट ही तो आपने कितने नेशनल केल रखनें अभी तक? 22 चुएंटिटमें में 22 कहां कोँंटिंग में 22 कहां आपने में12 और शेंटैनसरि केल यह एक शूंटिंग में 22 है और इसे पेछे भी हार्वर्क है बहुत ज्याहर्ड़्क है इंजरिय है शरीर में पैन है बहुत हीज़ है हुछ Plant Department Department तो इंटरनेशनल मेट कॉंछ से कंट्री फी म года कि खेला था जो फ्रेनाशनल था उसके बेशक्ड़ वेटनाम तो मं अप कॉंसे थूब्सेयों में खेलते हैं मैं काउंटर अटेकर जो साइड हीटरी समेशर होता है उस पोजिशन पर में खेलती हूं तो एक वोलीबॉल क्लियर के लिए किस ताइप के एक्सेसिस की ज़रूरी है कौन से कौन से स्टेंग्ट वरकाउट करके हैं कौन से कौन से डिल्स करके हैं GR ।र वलीबॉल भेलं थेदू है कि सताइप कर वोलीबॉल भेल क्यानि не वीस्ति का उने पर आपने हूं अचेवर में तो साइप में ऑड़ा करा जिने हायट पर साथ में आदेग्य हैं और उसके बाद रही exercise की बाद तो stamina बहुत जरूरी है क्योंकि continue दो बॉल हिट करनी पड़े, तीन बॉल हिट करनी पड़े, उसके लिए हमें physically fit रहना बहुत जरूरी है एक्सराइज की बाद, jumping exercise, आप अगर setter हो, attacker हो, कुछ भी हो, आपको jump, volleyball में jump है कैसी चीज है जो सब को चाहिए तो अभी इंडिया में जैसे सब लोग cricket को प्रोमोट कर रहे हैं, बाकी sports अभी धिरे धिरे आ रहे हैं, तो volleyball के infrastructure के बारे में क्या बोलेंगे, मुंदो facilities है हमारे इंडिया में? मैं अपनी तरफ से बόलू तो जैसे मैंने जोस्कोल्में हैं, अभी तक फिलते आ है हैं, तो फैसिलिटी इस बहुत कम हैं मैंने बाहर भी खेलाद हैं, बाहर के अकोर्डिंग मैने यह यह के देख़ वहांड़ हों हार स्kूल में इंडॉर है, हर स्कूल में इंडोर है और हमारे इंडिया में गिने चुने इंडोर है जहां पर वॉलीबोल की प्रैक्टिस या मैचे जो बाहर होते हैं वो मुस्टली क्या सबकुछ ही इंडोर में होता है। हम प्रैक्टिस करते हैं आओडोर में। हमें मैश खेलने को मिलता है इंडोर में। तो वह फैसलीटी हमारे इंडिया में नहीं है। और उसकी वज़े से बहुत सारी प्रोबलम्स भी प्रेइट होती है बहार जो मैच केलते हैं तो जैसे अब आउटडोर में प्रैक्टिस करते हैं फिर मैच कहलने जाती है इन्डोर गेम्समें इंडूर उसमें उसके लिए शूस भी अलग-अलग होते हैं शूस भी मेरे खाल से शूस चेंज करने पड़ते हैं क्योंकि उस पे कोई-कोई तो वुड़न होता है किसी-किसी पर वो लोग तेरफ्लेक्स लगा देते हैं बट उसके अकॉर्डिंग शूस का भी किसी-किसी पर कुल दो हमें फोलकिल रखी-किछों के सुछ इफस्पोर्णाया मेरा सबसे पहले ना क्या चाहिहीं जर्घ को होने के उत्कुर्णाया थैसे लाक्रीं विए कर ट եे क्या ata टेंभाटने के तो अच्छीचीजीज़ खानी चेलिए ये तो सबको ही ओल्मश पता है बढ़ने क कि भावजूद भी हम लोग नहीं खाते हैं वो चीज गलत है तो अच्छी डाइट रहना चाहिए मौर्निंग से लेकर मिन दखना चाहिए हमें अपनी बोड़ी को ध्यान लखना चाहिए में चीजे इंजरी होना चाहिए हर चीज को अवएड करना चाहिए जो भी हमारी बोड एक चीज से और पूछना चाहोंगा कि आप दीन में कितने ग्यांटव प्रैक्टिस करते हैं घंजडा तो ऐसे गिना नहीं है कभी नहीं गिना है बटो और सेज्डाय भी हो जाता है दो से तीन भी हो जाता है बेच में शोपर गभी जिम भी करलेते हैं अदरवाइस जो मन क स्वार्टिस गौटिस्टेशी में फैस्य में मारट एंग मुझा जा जाता है तो एक गुटिनिवस्टी वह चल रहा है वह ब्रेक नहीं होता है एवनिंग नहीं हमारा जो हमारा जेशिल पे उसकी पैक्टिस होती है दो जाता है तो कोचेज वगरा है, कोचिंग फैसिलिटी वगरा है, हां जी, वो पोच हैं हमारे, वही उनके अंडर में हम लोग पैक्टिस करते हैं, तो लास्ट कोस्टिन में पुछना चाहूंगा, यहां से आगे क्या देखना चाहरे है, फ्यूचर प्लैनिंग क्या है अप, फ्यूचर इमांदारी हो, इमांदारी से टीम चले, इमांदारी से आगे बढ़े, सबसे अच्छी चीज तो यह है, पार्शाल्टी ना हो, वो चीज सबसे ज्यादा है, और मैं तो यही चाहूंगे कि हमारा गेम भी, हमारी इंडिया भी ओलम्पिक में क्वालिफाई करे, सब अच्छ अच्छी तो आज का इंडिया था, आपने सुना वालीबल के बारे में बहुत कुछ बताया है इनोंने, जिस देश में, मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूं कि जिस देश में टिकेट को इतना बगवान माना जाता है, उन्हीं देशों में बारे में किसी को पता ही नहीं, इ कॉमिंग तो ये था आज का कंटेन, जिस लाइक शेर और कमेंट कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बटन को काइंच प्रेस कर दीजिएगा तिल देन, स्टे तून पर अप्रमिंग विडियों, थैंक य। धैंक य।